जय हिंद friends, welcome to Centurion Defence Academy. शुरुआत यहाँ से करूंगा कि अब हमारे जीत के सिलसिले कम नहीं होंगे, लड़ते रहेंगे सदा, कभी बेदम नहीं होंगे। अभी तो World Cup है, जरा सी ठहर दुनिया, ऐसा कोई कप नहीं होगा जहां हम नहीं होंगे। आप सभी लोगों को पता है कि इंडिया World Cup फाइनल्स में है। संडे को ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का World Cup फाइनल होने वाला है, आईसीसी मेंस World Cup जो 50 ओवर का होता है, और सिर्फ हम एक कदम दूर हैं इस World Cup को पाने में। लेकिन इस World Cup के दौरान मैंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें महसूस करी जो मैंने समझा कि इसे आपके साथ शेयर करना चाहिए, जिसके चलते मैं ये video प्रिपेयर कर रहा हूँ। बहुत सारी ऐसी learnings हैं जो अपनी हम डे टू डे लाइफ में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसी learnings हैं। बहुत सारे बच्चे फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं प्रिपरेशन के दौरान, बहुत सारे ऐसे, ऐसे बच्चे हैं जो अपने आप को बहुत वीक मानते हैं। उन सब के लिए बहुत ज़बरदस्त लर्निंग है इस World Cup में। तो एक एक चीज़ें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट भी हम लोग डिस्कस करेंगे इस video में। बहुत सारे बच्चे अपने हॉबी के तौर पे Cricket कर देते हैं, तो उनसे इंटरव्यूअर क्वेश्चंस बहुत पूछते हैं अपने हॉबी से रिलेटेड। इस लिहाज से आपको Cricket बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए अगर आपने हॉबी के तौर पे Cricket लिखा है, ठीक है। और चूंकि World Cup 2023 इंडिया में हो रहा, बहुत सारे ऐसी कंट्रोवर्सीज हुई जिसके चलते World Cup 2023 बहुत ज़्यादा चर्चा में था, ठीक है, जिसके चलते हमको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें हम लोग डिटेल से देखने वाले हैं इस video में, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, rohit sharma उन एलीट कैप्टन्स के लिस्ट में आने के सिर्फ एक कदम दूर हैं। देखिए, आपको पता है 1983 में कपिल देव साहब ने World Cup जीता था, उसके बाद हमारे प्यारे ms dhoni ने जीता 2011 में, और उसके बाद हम उम्मीद कर रहे हैं कि rohit sharma भी इस एलीट लिस्ट में शामिल होंगे और 2023 में हमको फिर से एक कप मिलेगा। हमारी बेस्ट विशेष हैं rohit sharma और टीम इंडिया की ओर कि rohit sharma एक और कप जीतें और इंडिया को उस ऊंचाइयों पे लेके जाएं जहां पर हम डिजर्व करते हैं रियल मायने में। लेकिन इन सब के अलावा बड़ी इंपॉर्टेंट learnings जो मैंने ओवर द टाइम इस World Cup में महसूस करी, उनमें से एक एग्जाम्पल देता हूं आपको। आप मुझे बताइए कि क्या कभी आपने वानखेड़े का जो ड्रेसिंग रूम है जहां पे प्लेयर्स बैठते हैं, वहां का ड्रेसिंग रूम आपने देखा ध्यान से? अगर आपने ड्रेसिंग रूम बहुत ध्यान से देखा होगा तो जो सीढ़ियां हैं जिस पे प्लेयर्स आते जाते रहते हैं, वहां पे एक बड़ी सुंदर सी लाइन लिखी हुई है, और वो लाइन है it's just a one day. It's just a one day, मतलब इसका बहुत फिलोसॉफिकल मायने है। हम इस लाइन को अपनी जिंदगी में इंप्लीमेंट कर सकते हैं, प्लेयर्स अपनी जिंदगी में इंप्लीमेंट करते हैं। It is just a one day. अगर मान लीजिए कि कोई प्लेयर उस दिन बहुत अच्छा परफॉर्म किया, तो उसको इस बात का खुमार नहीं होना चाहिए कि वो बहुत बड़ा प्लेयर हो गया। It is just a one day, सिर्फ एक दिन की बात है।
और अगर किसी प्लेयर ने बहुत बुरा परफॉर्म किया तो उसके लिए भी ये लाइन बहुत फिट बैठती है, it is just a one day. ये एक दिन की बात है भाई, आज मेरा बुरा दिन था, अगले दिन मैं बहुत अच्छा करूंगा, या आज मैंने बहुत अच्छा किया है, लेकिन हमको शिखर पर, ऊंचाई पर बने रहने के लिए it is just a one day, हमको लगातार मेहनत करनी पड़ेगी। एक दिन की बात है, आज हमने बहुत अच्छा किया, लोग याद रखेंगे, ताली बजाएंगे, और उसके बाद लोग कोशिश करेंगे कि आप ऐसा अच्छा परफॉर्म करते रहिए, हर दिन कीजिए। और अगर आप आज आपने बहुत बुरा किया है तो आपके लिए क्या है सुझाव कि भाई ठीक है, ये एक दिन की बात है, आप और अच्छा कर सकते हैं, it is just a one day. लेकिन इस लाइन को हम अपनी डे टू डे लाइफ में बहुत अच्छे से इंप्लीमेंट कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर मोटिवेशन नहीं आ रहा है, मोटिवेशन नहीं आ रहा है, मोटिवेशनल वीडियोस देखते हैं और उसके बाद कुछ दिन तक चार्ज रहते हैं, उसके बाद फिर से उनकी बैटरी लो हो जाती है। It is just a one day, आपको एक दिन से ज़्यादा नहीं लगना चाहिए। किस चीज़ के लिए? मोटिवेशन के लिए कि मुझे करना है, और तब तक जगते रहिए या तब तक नहीं सोइए जब तक आप सक्सेस नहीं हो जाइए। और इसके लिए हर दिन मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है कि मैं, मुझे ये मोटिवेशन, मुझे घर वालों का मोटिवेशन, मुझे और बहुत सारी चीज़ों का, पैसों का मोटिवेशन, पद का मोटिवेशन, ऐसा कुछ हर दिन नहीं होना चाहिए। ठीक है, आप बस कंसिस्टेंट एफर्ट कीजिए और उस एक दिन जगिए और तब तक नहीं सोइए जब तक आपको सक्सेस ना मिल जाए। It is just a one day. हर दिन आपको मोटिवेशन खोजने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और कई बार क्या होता है लाइफ में फेल होते हैं, पास होते हैं, ठीक है, it's part of the life, चलता रहेगा भाई। It is just a one day, उस दिन को पास होने दीजिए। इस चीज़ को बहुत अच्छे से इंप्लीमेंट कीजिए अपनी ज़िंदगी में, एग्जाम में नहीं, सिर्फ, सिर्फ एग्जाम में नहीं, ज़िंदगी में इंप्लीमेंट कीजिए। It is just a one day. कोई दिन बुरा होगा, कोई दिन अच्छा होगा, बहुत अच्छा कर जाएंगे आप अपनी ज़िंदगी में। तो it is just a one day याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। ऐसी बहुत सारी learnings हैं जो मैं इस video में आपको बताने वाला हूँ। बहुत सारी कंट्रोवर्सीज हुई इस दौरान जो World Cup चल रहा है हमारा, तो उस कंट्रोवर्सी को भी मैं बताऊंगा। मैं पहले आपको पूरी हिस्ट्री सिखाऊंगा, समझाऊंगा, दिखाऊंगा कि ICC Men's World Cup जो ओडीआई है 50 ओवर्स का, ये जो है इसका क्या हिस्ट्री रहा है, 1975 से क्या हिस्ट्री रहा है और क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। ऐसे ऐसी इंटरेस्टिंग फैक्ट है आपने सोचा नहीं होगा। हो सकता है आप में से बहुत लोगों को पता हो, बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता हो। बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको मिलेंगे इस video में। तो सबसे पहले मैं आपको इतिहास के पन्ने पलटूंगा और आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, समय में पीछे लेके जाऊंगा और दिखाऊंगा कैसे 75 से चीज़ें स्टार्ट हुई और 2023 में आज हम लोग कहाँ तक पहुंचे हैं, कौन सी Cricket टीम जीती और कौन कौन सी टीम्स इस चीज़ से बाहर हो गई World Cup जीतने के बाद, वो भी चीज़ें हम लोग देखेंगे आने वाले क्रम में। ओके, कुछ एक कंट्रोवर्सी जो मुझे बतानी है आपको। बहुत सारी कंट्रोवर्सी हुई इस बारी 2023 के World Cup में। किसी ने कहा पाकिस्तान वाले तो एकदम मतलब उन लोगों का दिमाग उड़ा हुआ है। कुछ लोग तो कह रहे हैं कि पिच बदल देते हैं, बॉल बदल देते हैं, बॉल में चिप लगा देते हैं, इन स्विंग आउट स्विंग चिप से हो रही है। क्या बेवकूफ़ी है, चीज़ भी डिस्कस करेंगे। उसके अलावा इंडिया और न्यूजीलैंड के जो सेमीफाइनल हुआ उसमें भी पिच को लेके कुछ डिस्प्यूट हुआ था। मैं आपको ऑफिशियली दिखाऊंगा कि कैसे पिच डिसाइड होती है, आईसीसी का क्या रोल है, वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके अलावा आपके लिए एक सरप्राइज है, अगर आप अहमदाबाद में हैं, नरेंद्र मोदी स्टेडियम में अगर आप हैं, तो आपको एक सरप्राइज मिलने वाला है इंडियन एयरफोर्स की ओर से। क्या है वो भी हम लोग वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा तीन इंपॉर्टेंट learnings हैं मैक्सवेल से, मोहम्मद शमी से और अफगानिस्तान की टीम से। ये तीन इंपॉर्टेंट learnings भी आपको मैं बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हिस्ट्री में लेके जाता हूं, इतिहास के पन्नों को मैं पलटता हूं और आपको दिखाने की कोशिश करता हूं कि कैसे World Cup आगे बढ़ा। 1975 की बात है, 1975 से पहली बारी World Cup स्टार्ट हुआ, ICC men's world cup 50 overs का। और आपको पता है कमाल की बात क्या है? कमाल की बात यह है कि आईसीसी मेंस World Cup 1975 में जो टीम चैंपियन बनी थी, जिसका नाम था वेस्ट इंडीज, वेस्ट इंडीज जो टीम थी वो सबसे पहली चैंपियन थी 1975 की। और उसके बाद अगले भी चार साल बाद जब World Cup हुआ तो फिर वेस्ट इंडीज भी चैंपियन बनी 1979 में। 75, 79 दो बारी लगातार चैंपियन कौन बनी? West Indies. लेकिन कमाल की बात यह है कि 2023 में West Indies ICC world cup के लिए क्वालिफाई ही नहीं कर पाई, खेल ही नहीं पाई। क्या होता है ना कि आपको कुछ मैचेस जीतने होते हैं, तभी आप इन 10 टीमों में शामिल होते हैं जो World Cup खेलती है। अब ये इतने मैचेस जीते ही नहीं कि World Cup के लिए क्वालिफाई करें, तो ये World Cup खेल ही नहीं पाए। इनसे अच्छा तो नीदरलैंड और अफगानिस्तान वालों ने किया और World Cup खेले। तो आप सोचिए, it is just a one day वाला कॉन्सेप्ट, ये एक दिन की बात है। आप 1975 में बहुत अच्छे थे, चैंपियंस थे, 1979 में आप चैंपियन थे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप हमेशा से चैंपियन रहेंगे। ऐसा भी दिन आ सकता है कि आप ICC World Cup खेल ही ना पाएं, और इसका एग्जाम्पल है कौन? West Indies. तो सक्सेस सर पे चढ़ना नहीं चाहिए, आपको हमेशा मेहनत करना चाहिए। It is just a one day. मैं बार बार इस लाइन को रिपीट करूंगा और तब तक रिपीट करूंगा जब तक आपके दिल, दिमाग और मस्तिष्क में ये बात पहुंच नहीं जाएगी, फिट नहीं हो जाएगी, बैठ नहीं जाएगी, तब तक मैं ये लाइन बोलता रहूंगा, it is just a one day. और उसके बाद 79 के बाद एक ऐसी टीम आती है जिसका किसी ने उम्मीद नहीं किया था कि वो टीम चैंपियन बनेगी। 1983, 1983, सब लोगों को याद होगा कपिल पाल जी का वो कप उठाना।
1983 में कपिल देव टीम इंडिया के कैप्टन थे और उन्होंने जीता भारत के लिए पहला World Cup. उसके बाद 28 सालों का सूखा रहा और 2011 में महेंद्र सिंह धोनी की कैप्टनसी में हमने एक और World Cup जीता। और हमें पूरी उम्मीद है कि इस बारी rohit sharma की कैप्टनसी में हम 2023 में फिर से World Cup जीतेंगे और 3 बार World Cup जीतने वाली टीम बनेंगे। इसके अलावा कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं। एक बार पाकिस्तान जीता है 1992 में, और इसके अलावा 5 बार चैंपियन रहा है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया 5 बारी चैंपियन रहा और इस बार भी फाइनल्स खेल रहा है। तो हमारी तो पूरी मतलब दुआएं, मैं तो हाथ जोड़ के बैठा हूं कि कैसे करके भगवान इस बारी इंडिया को फिर से वर्ल्ड चैंपियन बनाइए। आप सभी लोग दुआ कीजिए इंडिया के लिए कि इंडिया फिर से World Cup चैंपियन बने। ओके, तो आपको मैं बता दूं इंटरेस्टिंग फैक्ट बहुत सारे हैं इसमें, बहुत सारी चीज़ें आपको नई मिल-, सीखने को मिलेंगी। जैसे कि अब तक टोटल 6 टीमें रही हैं जिन्होंने World Cup फाइनल जीता है। टोटल 10 टीमें खेलती हैं मेनली, और टोटल 6 टीमें हैं, 6 देश हैं जिन्होंने World Cup फाइनल जीता है। ठीक है, जिनमें से Pakistan, India, Australia, West Indies, England और इसके अलावा एक टीम कौन सी है वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। आपके लिए होमवर्क भी छोड़ के जाऊंगा ताकि हॉबी में जब भी Cricket लिखिए तो आप अवेयर रहिए। ओके, तो ये कहानी थी World Cup हिस्ट्री की। कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताता हूँ जो आपको शायद ही पता हो। जैसे पहला फैक्ट ये है कि जो किस जगह पे World Cup होगा ये अनऑफिशियल है। अनऑफिशियल रोटेशन सिस्टम पे World Cup के वेन्यू डिसाइड होते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा जी ट्वेंटी के वेन्यूज, उसका प्रॉपर सिस्टम है कि पहले ये करेंगे, फिर ये करेंगे, फिर ये करेंगे। या एल नीनो साइक्लोन्स वगैरह का नामकरण करना होता है तो अल्फ़ाबेटिकल जाते हैं, ए से पहले फिर बी नाम के कंट्री देंगे, फिर सी नाम के कंट्री देंगे। लेकिन जो ये World Cup होता है, World Cup में वेन्यूज क्या होंगे, किस देश में होगा, आयोजित किया जाएगा, ये अनऑफिशियल है। आईसीसी डिसाइड करता है कि कहाँ पे World Cup आयोजित किया जाएगा, तो अनऑफिशियल रोटेशन सिस्टम पे होता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, जनरली 4 सालों में हेल्ड किया जाता है, ये भी अनऑफिशियल है, आईसीसी जब चाहे ये बदल सकता है। जनरली 4 सालों में World Cup आयोजित किया जाता है। अब तक टोटल 12 एडिशन हो चुके हैं World Cup के। 1975 से 2023 तक 12 एडिशन हो चुके हैं टूर्नामेंट के। नाउ अब तक टोटल 6 देशों ने ICC World Cup जीता हुआ है। इसके अलावा टोटल 10 देश इसमें पार्टिसिपेट किए हैं। ठीक है, वो नीदरलैंड, अफगानिस्तान, वो सब मिला के जो है टोटल 10 देश हैं। शुरुआत में 75 में 8 टीमें थी, उसके बाद 10 टीमें हो गई, 2023 में भी 10 टीमें हैं। इसको कोशिश करके 12 करने की कोशिश की जा रही है, वो बात की बात है। कुछ और इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग फैक्ट, ये जो आपकी स्क्रीन के सामने दिखाई दे रहे हैं, इनका नाम आपको पता है, हेड कोच भी रह चुके हैं टीम इंडिया के और बहुत सारी चीज़ों के लिए फेमस हैं। खैर, एक चीज़ जिसके लिए जिसके लिए आप भी शायद नहीं जानते होंगे, जिसके लिए फेमस हैं और आपसे इंटरव्यूअर पूछ सकता है, और वो ये चीज़ है कि दुनिया का कौन सा ऐसा बैट्समैन था जिन्होंने पहली बारी छह गेंदों पे छह छक्के मारे। वो थे रवि शास्त्री। क्या बात पता थी आपको? रवि शास्त्री पहले क्रिकेटर थे जिन्होंने छह बॉल पे छह छक्के जड़े थे। Yuvraj Singh, हर्षल गिब्स, आपने नाम तो बहुत सुने होंगे, लेकिन इनका भी नाम आप याद रखिए, ये हेड कोच भी रह चुके हैं टीम इंडिया के। इसके अलावा सिक्सटीन सेंचुरी में इंग्लैंड में ये Cricket स्टार्ट हुआ, लेकिन इंग्लैंड की ऐसी दुर्भाग्य थी कि सिक्सटीन सेंचुरी से इंग्लैंड World Cup ये Cricket खेल रहा है और 75 से ऑफिशियली ICC World Cup start हुआ, लेकिन इसके बाद भी आज मतलब 2019 तक इन्होंने नहीं जीता था कोई भी World Cup. 2019 में जब इंग्लैंड में World Cup हो रहा था तो इन्होंने अपने घर में अपनी कंडीशंस को यूज करते हुए ये World Cup जीते, बहुत अच्छा परफॉर्म किया था। तो इंग्लैंड एक बारी World Cup जीती है 2019 वाला। ओके, हम टी ट्वेंटी World Cup की बात नहीं कर रहे हैं, India T twenty World Cup भी जीती है 2007 में महेंद्र सिंह धोनी की कैप्टनसी में। ओके, आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आप ये बताइए कि लॉन्गेस्ट रिकॉर्ड Cricket मैच कितने दिन तक हुआ? चौदह दिनों तक। चौदह दिनों तक चला चला था लगातार Cricket. बताइए वो कौन सा था, वेन्यू क्या था, कमेंट सेक्शन में बताइए। बहुत सारे होमवर्क हैं आपके लिए। ओके, और आपको पता है कि ओलंपिक में Cricket नहीं है, बट इतने सारे देशों में इतने चाव से देखा जाता है Cricket, बट ओलंपिक्स में Cricket नहीं है। ये बात आपको शॉक नहीं करती है? ओलंपिक्स में तो होना चाहिए Cricket, बट ओलंपिक्स में नहीं है Cricket. बट virat kohli की वजह से इस बारी वर्ल्ड कप जो Cricket है इसको ओलंपिक्स में शामिल करने की बात चल रही है। अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, क्योंकि बहुत फॉलोअर्स हैं virat kohli के, रोनाल्डो और मेसी के बाद, ठीक है, थर्ड नंबर के सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाले पर्सनालिटी हैं। इस वजह से ओलंपिक्स में इनको शामिल करने की बात चल रही है, वो बात की बात है, बट अभी ओलंपिक्स में नहीं है। इसके अलावा क्रिस गेल के बारे में आपको पता है, लॉर्ड क्रिस गेल मारते थे, बहुत दूर छक्के जाते हैं इनके, ठीक है। तो क्रिस गेल ऐसे बैट्समैन हैं जिन्होंने सिक्स हिट किया है first of the ball in the test. Test match में पहली गेंद पे छक्का मारने वाला जो प्लेयर थे वो क्रिस गेल थे। ये फैक्ट बहुत लोगों को पता होगा, लेकिन क्या ये फैक्ट आपको पता है सचिन तेंदुलकर एक ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्होंने पाकिस्तान के लिए भी एक मैच खेला था। साल बताना है आपको कमेंट सेक्शन में कि किस साल में सचिन तेंदुलकर ने पाकिस्तान के लिए Cricket खेला था एक मैच में, ठीक है, अपने डेब्यू के दो साल बाद ही उन्होंने खेला था, ठीक है, बताइए कमेंट सेक्शन में। कुछ एक कंट्रोवर्सीज मैं आपको बताता हूं जो इस टाइम World Cup के दौरान हुई। बहुत सारे पाकिस्तानी इस बात को लेके बड़े डिसअपॉइंटेड थे कि हमको इंडिया में ICC World Cup देखने नहीं दिया जा रहा है, हम अपनी टीम को चेयर कैसे करें।
इस चीज़ को लेके बहुत सारे पाकिस्तानी परेशान थे। मुझसे भी कई सारे लोगों ने पूछा कि यार पाकिस्तानी लोगों को वीज़ा क्यों नहीं मिल रहा है, ठीक है, इंडिया का, क्यों आएँ और मैच देखें और एंजॉय करें ICC World Cup. अभी तो पाकिस्तान बाहर चली गई, अभी तो कुछ सीन ही नहीं है, बट जब पाकिस्तान थी तो भी आना चाह रहे थे और अभी भी बहुत सारे लोग फाइनल्स देखने आना चाह रहे हैं, बट इन लोगों को वीज़ा नहीं मिल रहा है। इसके कई सारे रीज़न हैं और बहुत सीरियस रीज़न है जिसके चलते इंडियन गवर्नमेंट बहुत सतर्क रहती है पाकिस्तानी लोगों को वीज़ा देने में। सबसे पहले दिक्कत ये होती है कि ये लोग मैच देने के, देखने के बहाने इलीगल स्मगलिंग करते हैं, बहुत सारी तस्करी करते हैं, बहुत सारे ऐसी चीज़ें इंडिया में पास करने की कोशिश करते हैं जो इलीगल है, जैसे कि कोकेन, मॉर्फिन, जैसे कि अफीम, जैसे कि बहुत सारे एनिमल्स के जो हैं टिश्यूज, ये स्मगलिंग करते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों की वजह से बहुत ज़बरदस्त तरीके से इंडिया एक्टिव रहता है इन लोगों को वीज़ा देने से पहले। दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात कि ये लोग इंडिया में आते हैं, इनका मोटिव ये कहते हैं कि Cricket देखने आए हैं, लेकिन ये लोग स्लीपर सेल्स को जगाते हैं यहाँ पे आके। बहुत सारे ऐसे जो है लोग देखने को मिल जाएंगे जो लोग आके जिहाद करने का काम करते हैं, स्लीपर सेल के तौर पे काम करते हैं। यहाँ पे लोगों को बताते हैं कि ऐसे ऐसे करो, Cricket वीज़ा तो मिला है Cricket देखने का, लेकिन ऐसी बहुत सारी रिपोर्ट्स और इनपुट्स आई हैं जिसके चलते ये लोग क्या देखने को मिलता है कि ये लोग आते हैं और उसके बाद यहाँ पे स्लीपर सेल्स को जगाने का काम करते हैं, बनाने का काम करते हैं, बताते हैं उन लोगों को कि ठीक है यहाँ पे जाके बम विस्फोट करना है। आपको पता है मुंबई वाला टेररिस्ट अटैक ये कैसे प्लान हुआ था, आप देखिएगा जो डिज्नी हॉटस्टार पे पड़ा हुआ एक सीरीज छब्बीस ग्यारह वाला, ठीक है, वो कहानी किसी को नहीं भूली जाती है। और इसका रीज़न क्या है कि हम लोगों ने बहुत सारे लोगों को वीज़ा दे दिया गलती से। वो लोग तो इलीगल तरीके से आए थे, लेकिन बहुत लोग अंदर जो बैठे हुए हैं ना, वो लोग बहुत गंदे तरीके से काम करते हैं, जिसके चलते हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसियां वो फेल हो जाती हैं। तो इसलिए इनको जल्दी जो है वीज़ा नहीं मिलता है। और बहुत लोग चिल्ला रहे हैं कि इंडियन गवर्नमेंट ये कर रही है वो कर रही है। नहीं भाई, सिक्योरिटी का इशू है। आप आओगे यहाँ पे स्लीपर सेल बनाओगे, ठीक है, आदमी को बना दोगे कि हाँ चलो चलो जगो, ये एजेंडा पूरा करना है, ये नहीं चलेगा। और तीसरा, ये लोग टेररिज्म के तौर पे, टेररिस्ट के तौर पे आते हैं। ऐसे बन के आ जाएंगे कि हमको वीज़ा चाहिए Cricket देखने का, और ये टेररिस्ट के तौर पे घुस जाएंगे, हथियार लेके आ जाएंगे या अपना प्लान एग्जीक्यूट करने के लिए कुछ चीज़ें कर लेंगे। तो टेररिज्म से भी हमें निपटना है। इसलिए पाकिस्तान, चूंकि भारत लगातार कहता है टेररिस्ट कंट्री के तौर पर डिक्लेयर करना चाहिए और इनके तरफ से टेररिज्म स्पॉन्सर किया जाता है, इस वजह से भारत बहुत कॉन्शियस रहता है और इनको जल्दी वीज़ा नहीं देता है। ये बात आपको समझनी होगी, ठीक है। बहुत if and but और बहुत वेरिफिकेशन के बाद पाकिस्तानियों को वीज़ा मिलता है इंडिया में, ये बात हमको समझनी है, ठीक है। ये कंट्रोवर्सी समझ में आ गई। दूसरी एक इंपॉर्टेंट कंट्रोवर्सी पिच को लेके है।
क्या कंट्रोवर्सी है? इंडिया न्यूजीलैंड का मैच चल रहा था, अचानक से कुछ लोगों ने कहा कि लास्ट टाइम में ग्राउंड मैन ने पिच बदल दिया, ठीक है, पिच स्लो कर दिया एंड ऑल that. भाई इसके लिए जवाब ये है कि ये पूरी तरीके से बकवास बात है। रीजन क्या है? रीजन ये है, उसे कहा, एक कहावत है ना, नाचे ना आवे तो आंगन टेढ़ा, यही कहानी है। बकवास कैसे है? देखो, आईसीसी जब भी कोई इवेंट करवाती है ना, तो उसके लिए आईसीसी कुछ कंडीशंस रखती है। क्या कंडीशंस रखती है? आईसीसी अपनी तरफ से एक पिच कंसल्टेंट को भेजती है, जैसे एंडी एटकिंसन, ये एटकिंसन, एटकिंसन करके एक व्यक्ति थे, तो ये एक्चुअली पिच के कंसल्टेंट थे आईसीसी के। और जब ये न्यूजीलैंड का मैच हो रहा था तब भी यही थे, एंडी ही थे पिच कंसल्टेंट के तौर पे। तो एक प्रॉपर टीम होती है भाई, इंडिया नहीं डिसाइड करता है। ऑल्दो ओनरशिप तो उस पर्टिकुलर क्रिकेट एसोसिएशन का होता है, उस पर्टिकुलर ग्राउंड के लिए, जैसे बॉम्बे हुआ तो बॉम्बे का, कोलकाता में हुआ तो कोलकाता का। लेकिन यहाँ पे प्रॉपर पिच कंसल्टेंट होते हैं जो आईसीसी के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं। ये आते हैं, पिच चेक करते हैं, दोनों टीमों को बताते हैं और उसके बाद पिच डिसाइड होती है। तो कुछ भी मतलब उठा पटक आपने बोल दिया पिच बदल दिया, ये सब नहीं होता। सब स्किल का गेम है। और पाकिस्तान वाले तो और पगलाए हुए हैं। क्या पगलाए हुए हैं? ये तो कह रहे हैं कि बॉल में चिप लगी हुई, in swing out swing chip से हो रही है। अरे भाई, यॉर्कर कोई पिच चिप से मारेगा क्या? अब बुमराह का यॉर्कर जाता है पिच चिप से जाता है क्या? स्किल का गेम है भाई। हम अपनी कंडीशंस को बेहतरीन इस्तेमाल कर रहे हैं, हम अच्छे से बॉलिंग कर रहे हैं, हमने अपनी अच्छी प्रैक्टिस करी है, ठीक है। तो पिच बदल देते हैं, इन स्विंग आउट स्विंग करवाते हैं, कोहली शतक मार रहे हैं, चिप से मार रहे हैं, स्किल से नहीं मार रहे हैं। ऐसे तो भी आप फिर कह दोगे कि इंग्लैंड 2019 में जीता था, उसने अपनी तरीके से किया था। नहीं भाई, आईसीसी बहुत पावरफुल बॉडी है और बहुत तरीके से मॉनिटर करती है हर चीज़ों को। तो ऐसे कुछ भी उठापटक मत बोलिए, इससे आपका रेपुटेशन ख़राब होता है। ये कुछ कंट्रोवर्सीज थी और बहुत सारी कंट्रोवर्सीज थी जो मुझे बतानी थी। पिच और जो मेजरली पाकिस्तान को वीज़ा ना देने वाला जो एक इशू था जो मुझे डिस्कस करना था, मैंने आपको बता दिया, शॉर्ट में बताया और बहुत लंबा डिस्कशन कर सकते हैं इसके बारे में, लेकिन फिलहाल हम वीडियो को बहुत शॉर्ट रखते हैं। एक सरप्राइज है आपके लिए, अगर आप अहमदाबाद में हैं, गांधीनगर में हैं, इंडियन एयरफोर्स की ओर से, क्या है, अगर आप मैच देख रहे हैं तो आप अपनी कुर्सी की पेटी थाम लीजिए, क्योंकि मौसम बिगड़ने वाला है। इसका रीजन क्या है? रीजन ये है कि इंडियन एयरफोर्स करने वाली है एक एयरशो, जो एयरफोर्स सूर्य किरण टीम है, सूर्य किरण टीम है, वहां रंगारंग कार्यक्रम एयरफोर्स के थ्रू जो आप देखते हैं ना, 15 अगस्त के दौरान, 26 जनवरी के दौरान एयरफोर्स अपना क्या करती है, बहुत सारे एयर शोज परफॉर्म करती है। तो वो एयर शोज अभी फाइनल मैच में अहमदाबाद नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होने वाला है, तो बहुत मजा आने वाला है आपको। तो इंडियन एयरफोर्स ये कर रही है, याद रखना आप सूर्य किरण। नाउ बड़ी इंपॉर्टेंट लर्निंग्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, बहुत एक्साइटेड भी हूँ लर्निंग को शेयर करने के लिए, ठीक है। सबसे पहली लर्निंग जो आपको देखनी चाहिए वो है मैक्सवेल की ये पारी।
देखिए मैक्सवेल इस तरीके से स्क्रीन पे देखिए आप, ऐसे लड़खड़ा रहे थे, बिखर रहे थे, चल नहीं पा रहे थे, इनके बॉडी का पूरा का पूरा सोडियम खत्म हो चुका था, नमक, साल्ट। होता क्या है कि जब आप एक्सट्रीम गर्मी में खेलते हैं तो आपके बॉडी से पसीना छूटता है और पसीना छूटने के बाद आपके बॉडी से सारा सॉल्ट बाहर हो जाता है। जब सादा सॉल्ट बाहर हो जाता है तो क्रैम्प्स पड़ते हैं, ये हाथ है यहाँ पे तो क्रैम्प्स पड़ जाएंगे, ठीक है, चटकन बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, क्रैम्प्स पड़ जाएंगे। तो इसके बाद आपको चलना उठना बैठना भी आपके लिए बहुत दुर्लभ हो जाता है। लेकिन इस बंदे को सैल्यूट है, 201 रन की पारी खेली इन्होंने अफगानिस्तान के खिलाफ। जब ये लग रहा था कि ये जो अभी फाइनल खेल रही है टीम मैक्सवेल की बदौलत, आज ये टीम फाइनल खेल रही है इंडिया के साथ मैक्सवेल की बदौलत। 201 रन की पारी खेली इन्होंने और ये पारी ऐसी थी जिसने ऑस्ट्रेलिया को जीत दिलाई और आज ऑस्ट्रेलिया फाइनल खेल रहा है। और ये हमेशा याद रखी जाएगी मैक्सवेल की ये पारी। तो इसलिए मैं कहता हूं हार के जीतने वाले को क्या कहते हैं, बाजीगर। और बाजीगर कौन है? मैक्सवेल। कभी जिंदगी में हार नहीं माननी चाहिए यार कि हमारे मतलब मेरे एग्जाम्स नहीं निकल रहे हैं, मैं क्वालिफाई नहीं कर पा रहा हूँ, या मैं इंटरव्यू से छट गया, मैं मेरा पीटी नहीं हुआ, मेरा मेंस नहीं हुआ, ठीक है, इस सब चीज़ से डरना नहीं चाहिए। लड़ते रहो यार जब तक आप अंदर वो वो क्षमता है, वो आग है जब तक, तब तक आप लड़ते रहिए, हार नहीं मानना है, ठीक है। ये मैक्सवेल गिर रहे थे, पड़ रहे थे, वीडियो में आपने देखा, बट इसके बावजूद भी लड़ रहे थे और लड़ते लड़ते खड़े खड़े छक्के मार रहे थे। इतना प्रेशर, इतना प्रेशर होने के बाद भी जब बंदा इतना अच्छा पहुंच, आप लोगों को लगता होगा क्रिकेटर के ऊपर बहुत कम प्रेशर रहता है, बहुत प्रेशर रहता है। पता है, एक कैच छोड़ने से, एक कैच छोड़ने या पकड़ने से किसी का करियर बन और बिगड़ सकता है, इतना तक होता है। आप सोचिए आपका एग्जाम निकल गया, फिर कोई पूछने वाला नहीं होता जनरली, लेकिन यहाँ पे कैच, हर दिन परफॉर्मेंस प्रेशर रहता है, हर दिन। आपने लास्ट मैच में कितना अच्छा किया फर्क ही नहीं पड़ता है, इस मैच में आप क्या कर रहे हैं इसी बात से मैटर करता है। इसलिए आपको, आपके ऊपर तो थोड़ा कम प्रेशर है, अपने आप को कभी हारने मत दीजिएगा, हमेशा बाजीगर बन के निकल के आइएगा। तो ये मेरी एक रिक्वेस्ट है। दूसरी एक इंपॉर्टेंट लर्निंग mohamadshami से, आपको पता है mohamadshami की जिंदगी में क्या कुछ चेंज चल रही थी। सुसाइड अटेम्प्ट करने वाले थे mohamadshami, बट ये बंदा वर्ल्ड का, वर्ल्ड कप का सबसे बेहतरीन बॉलर निकल के आया और इंडिया आज फाइनल्स खेल रही है, इसके पीछे mohamadshami का रोल है। इनकी वाइफ सुप्रीम कोर्ट में इनके खिलाफ केस कर दी। अब कौन सही है कौन गलत है वो हमारा मैटर नहीं है, बट इतनी एक्सट्रीम एडवर्स सिचुएशन में जब घर का मेंबर साथ ना दे रहा हो, जब आपका पैर साथ ना दे रहा हो, आपके शरीर साथ ना दे रहा हो, आपकी उम्र इतनी ज्यादा हो, उसके बाद जो सटीक परफॉर्मेंस आपका है, ये मतलब आउटस्टैंडिंग है। माइंडसेट समझने की कोशिश कीजिए हमारे प्लेयर्स का, कितने स्ट्रांग माइंडसेट वाले लोग हैं।
जो देखो स्किल सबके पास है, वहां पे खेल रहे हैं तो ऑलरेडी स्किल्ड है भाई, बगैर स्किल वाले लोग वहां जा ही नहीं पाएंगे। लेकिन स्किल से भी बड़ा क्या होता है, दिमाग का गेम। अगर आप मेंटली किसी चीज़ को पास कर ले गए ना, फिर आपको कोई हराने वराने वाला नहीं है। इसलिए मेरे रिक्वेस्ट है कि इस World Cup से ये चीज़ सीखिए mohamadshami से कि कुछ भी एडवर्स कंडीशन हो, पैसे ना हो, घर परिवार में बहुत ज़्यादा विपत्ति चल रही हो, बट आपको क्या करना है, आपको टिके रहना है, डटे रहना है अपने एग्जाम पर, अपनी पिच पर डटे रहना है, प्रैक्टिस करना है, राइटिंग करनी है, इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन करनी है, अपने अपने छोटे छोटे कमियों पे काम करनी है। और ये काम करके दिखाया mohamadshami ने। ठीक है, तो वक्त से लड़कर जो अपना नसीब बदल दे, इंसान वही जो अपना तकदीर बदल दे। कल क्या होगा कभी मत सोचो, क्या पता कल वक्त अपनी तस्वीर बदल दे। तो बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है जो कि आप भी अपनी जिंदगी में उतार सकते हैं। शमी के ऊपर तो लागू होता ही है। और एक इंपॉर्टेंट लर्निंग मैं अफगानिस्तान से आपको देना चाहता हूँ। ये टीम ऐसी टीम जिसको कोई नहीं सोच सकता था कि ये टीम कभी पाकिस्तान को हराएगी या कभी ऑस्ट्रेलिया को इतनी चुनौती देगी कि ऑस्ट्रेलिया हार मानने वाली होगी। ऑस्ट्रेलिया वाली ही टीम थी, ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान का मैच हो रहा था जिसमें मैक्सवेल परफॉर्म किए थे, बट ये टीम एकदम जबरदस्त तरीके से निखर के आई। तो कहने का मतलब ये है कि खुद को कभी कमजोर मत समझिएगा, आप बहुत स्ट्रांग हैं। और अगर आपने खुद को कमजोर समझा ना तो ये आपकी सबसे बड़ी भूल होगी। कभी अपने आप को कमजोर मत समझिए, हमेशा मजबूती के साथ, पूरी ताकत के साथ लड़िए, डटिए, एग्जाम दीजिए। सफलता असफलता वो आपके हिस्से का नहीं है, आपके हिस्से का है सिर्फ मेहनत करना। खूब दम लगा के मेहनत कीजिए, एग्जाम के लिए ऐसी पढ़ाई कीजिए जो आपकी कैपेसिटी हो, मतलब आप अपनी कैपेसिटी तक पढ़िए। अब ये नहीं कह सकता हूँ कि भाई किसी और की कैपेसिटी कोई और है, किसी और की कुछ और है, आपकी जितनी है बस आप उस पर हंड्रेड परसेंट दीजिए। खुद को कमजोर समझना भूल जाइए, सिर्फ और सिर्फ अपनी स्ट्रेंथ पे मेहनत कीजिए। ठीक है, तो ये ओवरऑल learnings थी, इतनी ही चीज़ें मैंने बतानी थी। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी, बहुत सारी नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी इस वीडियो में आपको। मेरी again best wishes team India के लिए, टीम इंडिया World Cup जीते, go get it India. Okay, thank you so much for watching, have a nice day.